नमस्कार, Desh Deshantar में आपका स्वागत है। मैं हूँ श्याम सुंदर। बलात्कार से संबंधित कानूनों को और सख्त बनाने के लिए लाए गए अध्यादेश को सरकार ने बजट सत्र के पहले ही दिन राज्यसभा में रखा। सरकार को इस अध्यादेश को कानून में तब्दील करने के लिए छह हफ्तों के अंदर बिल लाना होगा। इसके तहत क्रिमिनल लॉ में संशोधन किया जाएगा। बीजेपी ने इस अध्यादेश के मसले पर सरकार का समर्थन किया था। पार्टी का कहना है कि जस्टिस जेएस वर्मा कमेटी की रिपोर्ट के वो हिस्से जिन पर कोई विवाद नहीं है, उन्हें संसद के सामने रखा जाए और उन पर बहस कराकर उन्हें पास कराया जाए। कुछ महिला संगठनों ने भी एंटी रेप ऑर्डिनेंस के कुछ प्रावधानों पर आपत्ति प्रकट की है। आइए इस पूरे मसले पर विस्तार से बात करते हैं अपने मेहमानों के साथ। स्टूडियो में मेरे साथ मौजूद हैं रेवा नैयर, पूर्व सचिव हैं महिला और बाल कल्याण मंत्रालय में रही हैं वो। मैमूना मौला भारत की जनवादी महिला समिति की दिल्ली शाखा की उपाध्यक्ष हैं। मुख्तार अब्बास नकवी साहब उपाध्यक्ष हैं भारतीय जनता पार्टी के। मुख्तार अब्बास नकवी साहब, आपके साथ चर्चा की शुरुआत करते हैं। संसद के पहले सत्र के पहले ही दिन राज्यसभा में सरकार ने उस अध्यादेश को रखा है सदन के अंदर। आपकी पार्टी ने कोई उसका विरोध नहीं किया था, एक तरह से समर्थन ही किया था, लेकिन अब कानून बनना है इस पूरे मसले को लेकर, क्या राय है आपकी पार्टी की?
देखिए, ये महत्वपूर्ण है और जल्द से जल्द होना चाहिए। ये इसकी हमने पहले से मांग की है, यहाँ तक कि हमने तो विशेष सत्र की भी मांग की थी, इस सत्र में आया है। देखिए, अभी जो वास्तविकता है और जो ज़मीनी सच्चाई है कि हम प्राथमिकता के आधार पर चाहेंगे कि इसमें चर्चा हो, कोई किसी तरह का संशोधन हो तो वो संशोधन आए और कानून में संशोधन हो और कानून पास हो। लेकिन अगर आप देखें तो अभी राष्ट्रपति जी का अभिभाषण है, उस पर चर्चा होनी है, रेलवे बजट है, उसमें चर्चा होनी है, उसके साथ ही साथ आम बजट आएगा, उस पर चर्चा होगी। तो यानी ये महीना अगर एक तरह से देखें तो लगभग ये 20-25 दिन की ये चर्चाएँ चलेंगी, जो कि वास्तव में महत्वपूर्ण है।
जी।
उसके अलावा भी कई महत्वपूर्ण बिल है, जो कि भूमि अधिग्रहण का बिल है, फूड सिक्योरिटी से जुड़ा हुआ मुद्दा है, लोकपाल का मुद्दा भी रुका हुआ है। ये तमाम ऐसे सवाल हैं जिन सवालों पर भी चर्चा, लेकिन हमारी ये जो प्राथमिकता है वो ये है कि इसको प्राथमिकता के आधार पर कुछ बिजनेस को आगे पीछे करके इस पर चर्चा होनी चाहिए।
जी जी मुख्तार अब्बास नकवी साहब, आपकी पार्टी पूरी कोशिश करेगी कि ये बिल इसी सत्र में पास हो जाए। लौटूंगा मैं आपके पास रेवा नैयर जी। मुख्य विपक्षी पार्टी का ये आश्वासन है कि कुछ भी हो, समय कम है, लेकिन उसके बावजूद जितना हो सके कोशिश की जानी चाहिए कि ये बिल इस सत्र में पास हो जाए। जो जस्टिस कमेट वर्मा कमेटी की रिपोर्ट आई, उसमें कुछ सुझाव दिए गए, उसके आधार पर एक ऑर्डिनेंस लाया गया। आप संतुष्ट हैं कि वो जो ऑर्डिनेंस में प्रावधान किए गए हैं उसके आधार पर अगर कानून लाया जाता है वो पर्याप्त होगा?
कानून तो अगर उनकी मेन मुद्दों पे बना दिया जाए अमेंडमेंट बिल, तो पूर्ण रूप से जब तक उस पर चर्चा नहीं होती है, हर चीज़ नहीं देखी जाती, वो इम्प्लीमेंट करने में दिक्कत ये होगी कि आधा अधूरा सा रह जाएगा जब तक उसमें पूरी तरह से चर्चा ना हो।
जी।
देखिए, एक तो है कि आपने पनिशमेंट को डेथ पेनल्टी से रिप्लेस करना है फाइनल, मतलब कि rape leading to death should be punished with death, and also rape जो है उसमें डेथ पेनल्टी एक सिवियर रेप के लिए डेथ पेनल्टी होनी चाहिए।
जी। जी।
इस बात को तो मैं मानती हूँ एकदम ही कानून के अंदर पास कर देना चाहिए, ये मेन है।
जी।
उसके बाद जो कंट्रोवर्शियल हैं, जिनमें दो मत हैं, जिनमें दो राय है, उनको आराम से डिस्कस करके फिर पास करना चाहिए। लेकिन इमीडिएटली पार्लियामेंट को, जो हमारी संसद है, उसको ये दिखाना चाहिए कि हम कितने सीरियस हैं, कितने सिंसियर हैं, और जो मेन रिकमेंडेशंस हैं जस्टिस वर्मा की, जो बहुत अच्छी हैं, उनको पास कर देना चाहिए।
जी। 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 तो कुल मिला के आप ये कह रहे हैं, जो मुख्तार अब्बास नकवी साहब की चिंता वो आपकी भी है कि बजट सत्र में बहुत काम है, सरकार को बहुत सारे काम करने हैं, लेकिन ये बहुत महत्वपूर्ण बिल है और इस पर जितना जल्दी हो सके चर्चा करके देश को एक सख्त कानून दिया जाना चाहिए।
बहुत। जी जी जी।
मैमुना, आपका संगठन जो है उसके कुछ कुछ रिजर्वेशंस हैं इस ऑर्डिनेंस को लेके और जस्टिस वर्मा कमेटी की रिपोर्ट्स को लेके भी, क्या है मुख्य आपत्तियां आपकी?
एक्चुअली um, uh, सबसे पहली चीज़ तो ये है कि जो जस्टिस वर्मा कमेटी के मुख्य रिकमेंडेशंस थे उनको ऑर्डिनेंस ने नज़रअंदाज किया है।
जी।
तो हमारा संगठन और हमारे सिर्फ हमारा संगठन आइडवा नहीं बल्कि दिल्ली के और नेशनल विमेंस ऑर्गेनाइजेशंस बहुत सारे ऐसे हैं जिनको इस ऑर्डिनेंस पर आपत्ति है और हमारा एक बहुत बड़ा संघर्ष रहा है इस ऑर्डिनेंस के ख़िलाफ़।
जी।
जस्टिस वर्मा कमेटी ने बहुत सारी चीज़ें सिफारिश की थी, जैसे कि उन अफसरों को पनिशमेंट हो डेरेलिक्शन ऑफ ड्यूटी के लिए, वो चीज़ ऑर्डिनेंस में नहीं है।
जी। जी।
उन्होंने आफ्सपा के रिव्यू के लिए बोला था, वो चीज़ ऑर्डिनेंस में नहीं है।
हम्म।
उन्होंने सबसे बड़ी चीज़ औरत की सेक्सुअल ऑटोनॉमी की बात कही थी, जो कि इस बिल में नहीं है। मेरा मतलब है कि रेप विद इन मैरिज, उसके लिए उन्होंने कहा था, जो कि इस बिल में, इस ऑर्डिनेंस में एड्रेस नहीं किया गया है।
जी। जी।
और एक बहुत बड़ी चीज़ और है कि हम लोगों ने, विमेंस ऑर्गेनाइजेशंस ने डिमांड की थी कि एक व्यापक एंटी रेप कानून बनाया जाए जो कि जेंडर स्पेसिफिक हो।
जी।
इस ऑर्डिनेंस में वो चीज़ नहीं है, जेंडर न्यूट्रल है।
जी।
और कमांड रिस्पॉन्सिबिलिटी की बात हमने कही थी, वो चीज़ इस ऑर्डिनेंस में नहीं।
जी।
इन्होंने डेथ पेनल्टी की तो बात कर दी, डेथ पेनल्टी तो रेयरेस्ट ऑफ रेयर केस में एनीवे होती है, तो इस ऑर्डिनेंस ने कमाल क्या कर दिया।
जी। जी। जी, तो जो जो आप कह रहे हैं कि जो ज़मीनी सच्चाई है उसको और जो एक एक मूवमेंट चला, एक आंदोलन चला और सरकार ने एक नया कानून बनाने पर विचार किया, एक राजनीतिक आम सहमति बनी हुई है, कानून रोज नहीं बदले जाते हैं, तो आपको लगता है कि एक व्यापक बदलाव की जरूरत है कानून?
जी हाँ, एब्सोल्युटली। और उसमें दो मुख्य चीज़ें हम कहेंगे। एक तो जस्टिस वर्मा कमेटी की सिफारिशों को नज़रअंदाज ना किया जाए, और दूसरे जो महिला संगठन है जिनका बरसहा बरस का अनुभव है इन सवालों पर, उनके अनुभवों को नज़रअंदाज ना किया जाए।
जी। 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 जी, मुख्तार अब्बास नकवी साहब, आपने सुना हमारी दोनों मेहमानों को, एक जघन्य घटना हुई जिसके चलते एक आंदोलन खड़ा हुआ, आम लोग, नौजवान सड़कों पर उतरे और तमाम राजनीतिक दलों के बीच भी ये सहमति बनी कि एक, एक कानून में एक व्यापक बदलाव लाया जाए, एक व्यापक कानून तैयार किया जाए जिससे कि बलात्कार का जो अपराध है उससे निपटा जा सके, उसकी रोकथाम भी हो सके और अगर उसमें कोई लिप्त होता है तो उसको सही सज़ा मिल सके। लेकिन हमारी जो मेहमान यहाँ पर ख़ासतौर पर एडवा की जो प्रतिनिधि है मैमूना, उनका ये कहना है कि जो मुख्य रिकमेंडेशंस थी, जो व्यापक रिकमेंडेशंस, जो व्यापक बदलाव लाती कानून में, उनको नज़रअंदाज कर दिया गया है, उन पर ध्यान नहीं दिया गया है।
देखिए, मैं, मैं जो अभी मैमूना जी ने और उससे पहले जो हमारी बहन ने कहा, मैं दोनों बात से सहमत हूँ। महिला संगठनों का, जिनका कि इस क्षेत्र में बहुत वर्षों से आ, काम रहा है, उनकी जो ज़मीनी हकीकत की जानकारी है और सुझाव है उसको इग्नोर नहीं किया जाना चाहिए। जस्टिस वर्मा कमेटी ने अपनी रिपोर्ट दी है, वो रिपोर्ट कई लोगों से, कई संगठनों से और अपने अनुभव के आधार पर चर्चा और बातचीत करके दी होगी। लेकिन संसद में इसकी व्यापक चर्चा होनी चाहिए, क्योंकि ये नहीं होना चाहिए कि एक दिन में चर्चा हुई और खाना पूर्ति हुई। क्योंकि देखिए, आज हमारा देश जो है वो एक ऐसे पॉलिटिकल और कॉन्स्टिट्यूशनल सिस्टम का हिस्सा है जिसमें कि दुरुपयोग के, कानूनों के दुरुपयोग के चांसेस बहुत होते हैं। आज जो है वो रीजनल पार्टीज़ का युग है, आज जो है वो एक पॉलिटिकल पार्टी के की सत्ता से हटने के बाद दूसरी <laughs> पॉलिटिकल पार्टी किस तरह से उसका एक्सप्लाइटेशन करते हैं कानूनों का। केवल यही नहीं, कानून और भी जो कानून है उनका भी दुरुपयोग होता है। तो उसके सुरक्षा गार्ड, उसकी जो है सुरक्षा के इंतज़ाम भी साथ में उतने ही होने चाहिए ताकि कानून का खौफ और डर बना रहे और कानून का दुरुपयोग ना हो सके। इसलिए मैं मानता हूँ जब व्यापक चर्चा होगी और व्यापक तरीके से जो बात होगी, और एक बात सही है जो अभी कहा गया कि जो रेयरेस्ट केसेस हैं उसमें तो डेथ पेनल्टी है ही है, लेकिन और भी उसके प्रावधान होने चाहिए, वो और भी उसके के व्यवस्थाएँ होनी चाहिए ताकि इस तरह के कानून ज़मीनी स्तर पर एक प्रभावी शक्ल ले सके।
जी। जी, केंद्रीय मंत्री हरीश रावत भी इस वक्त हमारे साथ जुड़ चुके हैं। हरीश रावत जी, बहुत बहुत स्वागत है आपका Desh Deshantar कार्यक्रम में। आ, हम बात कर रहे थे कि बलात्कार विरोधी कानून को सख्त बनाने के लिए जो सरकार ऑर्डिनेंस लेकर आई थी, जिसको राज्यसभा में कल रखा गया, उस पर हमारी जो मेहमान स्टूडियो में मौजूद है, खासतौर पर एडवा की प्रतिनिधि हैं मैमूना, उन्होंने कई तरह की आपत्तियां प्रकट की हैं। उनका ये कहना है कि जस्टिस वर्मा कमेटी ने कई बहुत महत्वपूर्ण रिकमेंडेशंस दी थी। मसलन उन्होंने कहा कि arms arm armed forces special power act को लेकर जो जस्टिस वर्मा ने रिकमेंडेशंस दी उनको आपने बिल्कुल नज़रअंदाज कर दिया। मैरिटल रेप की जो बात उन्होंने कही उसको आपने नज़रअंदाज कर दिया। तो जो एक व्यापक बदलाव की ज़रूरत होती है कानून में, वो अभी भी नहीं हो रहा है, क्योंकि कानून रोज़ नहीं बदले जाते हैं। एक बड़ा आंदोलन चला, सरकार ने संवेदनशीलता दिखाई, विपक्ष, मुख्य विपक्षी पार्टी आज आपके साथ खड़ी हुई है इस मुद्दे के ऊपर। तो वैसे में क्यों ना व्यापक बदलाव किए जाएं जो महिला संगठन अपने अनुभव के आधार पर सुझाव दे रहे हैं।
देखिए, मैरिटल रेप से लेकर के दूसरे सभी बिंदुओं पर जो वर्मा कमेटी ने कहे थे, और विशेष तौर पर तीन बिंदुओं में कैबिनेट में बहुत डिटेल में चर्चा हुई और अनंतोगत्वा ये तय किया गया कि इस समय हमको ये मैसेज देने की ज़रूरत है सोसाइटी को, दुनिया भर को, क्योंकि हमारे यहाँ ये जो दुर्भाग्यजनक घटना एक के बाद एक हुई है और बहुत सारी चीज़ें सामने आई हैं, उससे देश की सामाजिक प्रतिष्ठा पर, सांस्कृतिक प्रतिष्ठा पर और राष्ट्र के रूप में हमारे पूरी फंक्शनिंग पर बड़ा भारी प्रश्न चिन्ह लगा है और बड़े सवाल खड़े हुए हैं। तो हमें इस समय अपनी सोसाइटी कि भाई Indian society as a whole इस चीज़ को बिल्कुल अस्वीकार्य करती है और इस अपराध के खिलाफ सारा देश एकजुट होकर के खड़ा है, तो ये संदेश देने के लिए इस समय ऑर्डिनेंस ले आया जाए। और उस समय बिल्कुल साफ, जिस समय ऑर्डिनेंस के विभिन्न पहलुओं की जानकारी संबंधित मंत्री जी ने देश को दी, तो उन्होंने साफ कहा कि हम उम्मीद करते हैं कि पार्लियामेंट में इसमें और विस्तार से चर्चा होगी और जो सुझाव पार्लियामेंट में आएंगे और इस दौरान भी जो सुझाव आएंगे, हम उन सुझावों पर बेहतर तरीके से विचार करने की स्थिति में होंगे। तो इसलिए ऐसा कहीं पर सरकार की तरफ से नहीं है कि ऑर्डिनेंस में जो प्रोविज़न हमने किए हैं वही जो है कानून के फाइनल प्रोविजंस होंगे, तो ये कहीं पर नहीं है। और राज्यसभा में इसीलिए पेश किया गया है और मैं समझता हूँ इस पर विस्तृत चर्चा होगी दोनों सदनों पर और ज़रूरत पड़ी जब तो और जो मैकेनिज्म है उसका भी इस्तेमाल किया जाएगा।
जी
और हम आश्वस्त करना चाहते हैं कि सरकार इस मामले में बिल्कुल खुले दिल से, खुले मन से विचार करेगी और हर पहलू पर गहराई से विचार करने के बाद इस कानून को मूर्त रूप देगी।
जी, सरकार अभी भी पूरी तरह से खुली है, जो भी जो भी विचार सामने आएंगे उनका सम्मान किया जाएगा और एक व्यापक बहस कराई जाएगी संसद में। इस चर्चा को और भी आगे जारी रखेंगे एक छोटे से ब्रेक के बाद।
ब्रेक के बाद एक बार फिर आपका स्वागत है। आज हम चर्चा कर रहे हैं कि बलात्कार विरोधी कानूनों को सख्त बनाने पर जो आंदोलन चला देश में, उस पर जो चर्चा चली, एक अध्यादेश आया। अब बजट सत्र चल रहा है, सरकार ने उस अध्यादेश को पेश कर दिया है बजट सत्र के पहले ही दिन संसद में। लेकिन सवाल यह है कि वो अध्यादेश कानून में कैसे तब्दील होगा और वो कानून जो बनेगा वो कानून कैसा होगा। रेवा नैयर जी आपके पास आना चाहूँगा। अभी हरीश रावत जी को आपने सुना कि वो तैयार हैं, उनका कहना है कि अध्यादेश उस वक्त की फौरी ज़रूरत थी, तुरंत एक कार्रवाई करके एक मैसेज देने की ज़रूरत थी, लेकिन सरकार पूरी तरह से ओपन है, जो भी सजेशंस आएंगे, जो भी डिबेट होगा पार्लियामेंट में, उसके बाद एक व्यापक बदलाव कानून में लाया लाया जाएगा। आपको सेटिस्फैक्शन होता है हरीश रावत जी की ये बात सुन के?
जी, मैंने पहले भी कहा कि व्यापक ढंग से चर्चा होनी चाहिए। ये कानून एक बार बदला जाए तो सही ढंग से बदला जाए, लेकिन इस सत्र में बहुत सारे और मुद्दे हैं जो ज़रूरी हैं। एक तो बजट ही पास होना है, बाकी और भी बहुत प्रायोरिटीज़ हैं हमारी भारत सरकार की, वो भी होनी है।
जी। जी।
समय को देखते हुए मैं सोचती हूँ कि जो मुख्य जस्टिस वर्मा कमेटी की रिपोर्ट है, उसमें से जो मेन उन्होंने सजेस्ट किया, जो ऑर्डिनेंस में आ चुके हैं, कम से कम हमें उन्हें पास करना बहुत ज़रूरी है। एक मैसेज देना है भारत की जनता को, खासकर महिलाओं को।
जी। जी।
डर खौफ होना चाहिए हमारी सोसाइटी में, हमारे समाज में। किसी को डर नहीं है इस वक्त।
जी।
रेप हुए जा रहे हैं, उस दिन से लेके दिसंबर में आज तक 50-60 रेप और हुए हैं और बहुत घिनौने हुए हैं।
जी।
कुछ तो ऐसे हुए हैं छोटे छोटे बच्चों के हुए हैं।
जी।
अब पिछले दिनों में ही तीन लड़कियों को मार के महाराष्ट्र में कहीं एक कुएं में डाल दिया रेप करके।
जी।
ये सब होता जा रहा है। इसके लिए एक मैसेज की ज़रूरत है और सीरियसनेस होना चाहिए।
जी।
और मैं समझती हूँ कि जिस तरह की लोकपाल बिल पर इतनी चर्चा हुई, इतना बात इतनी बातें हुई, लेकिन उसके बाद अभी तक बिल पे कुछ पास नहीं हुआ, बिल नहीं पास हुआ, लोकपाल की हस्ती अभी खड़ी नहीं हुई हमारे सामने, लोकपाल कहीं लगा नहीं है।
जी। तो वो हश्र कम से कम इस बिल का, इस बिल का वो हश्र ना हो, आपको इस बात की आशंका है।
ये मुझे दुख होता है इस बात जी। ये मैं बहुत डर है इसका।
बिल्कुल हरीश रावत जी से इस सवाल का भी जवाब लेंगे, लेकिन मेमुना के पास आते हैं। मेमुना, आपके आपने कई आपत्तियां दर्ज कराई कि क्या क्या इश्यूज हैं जो डिस्कस करने की ज़रूरत है पार्लियामेंट में, उस पर तो हरीश रावत जी ने आश्वासन दिया कि सारे इश्यूज़ पे बात होगी। दो इश्यूज़ हैं, एक तो कैपिटल पनिशमेंट की बड़ी डिमांड हुई थी जब आंदोलन चला था, और इस ऑर्डिनेंस में भी ये कहा गया कि अगर बलात्कार के बाद हत्या होती है या ऐसी हालत में पहुंच जाती है महिला जिसमें उसके जीवन का कोई मतलब नहीं रह जाता है, वैसे में मौत की सज़ा का प्रावधान किया गया। लेकिन क्या आपको लगता है एक महिला संगठन के तौर पर कि मौत की सज़ा एक तरह से एक डेटरेंट का तौर पर काम करेगा, उससे ये अपराध कम होंगे? और दूसरी बात, जस्टिस वर्मा कमेटी की रिकमेंडेशन से भी आपके कुछ डिफरेंसेस हैं।
सबसे पहले तो मैं ये कहूँगी कि मुअज़्ज़िज़ हरीश रावत साहब ने जो कहा, आ, मैं पार्लियामेंट की प्रक्रिया से बखूबी वाकिफ़ तो नहीं हूँ, लेकिन इतना ज़रूर समझती हूँ, जैसे रेवा जी ने भी कहा कि बहुत सारे काम हैं संसद के सामने और किस हद तक वो इस बिल पर डिस्कशन कर पाएंगे ये मेरी समझ में नहीं आता, या ऑर्डिनेंस को लैप्स कर देंगे, क्या करेंगे, मुझे उन सब बातों के बारे में पता नहीं है।
जी। जी। जी।
डेथ पेनल्टी की जो आपने बात कही, कैपिटल पनिशमेंट की बात, एक बात तो ये है कि ऑर्डिनेंस ने कोई बड़ा तीर नहीं मार लिया क्योंकि ये तो ऑलरेडी हमारे कानून में है।
जी।
दूसरी चीज़ ये है कि हम तो कैपिटल पनिशमेंट के ख़िलाफ़ हैं, बहुत सारे रीज़न्स हैं, लेकिन दो रीज़न्स मैं ख़ास करके दूंगी। एक तो ये है कि पर से हम डेथ पेनल्टी के ख़िलाफ़ हैं, हमको किसी की ज़िंदगी छीनने का हक नहीं है।
जी। आपको आपको मा, आपका मानना है कि एक सभ्य समाज में मौत की सजा नहीं होनी चाहिए।
जी हाँ, नहीं होना। लेकिन दूसरी चीज़ ये भी है कि हम जो डिमांड कर रहे हैं, हम मांग करते हैं, अगर अंग्रेज़ी में कहें, not severity of punishment but certainty of punishment, कि सज़ा हो ताकि वो डेटरेंट के तौर पे नज़र आए।
जी। जी।
डेथ पेनल्टी आप देंगे, जी हाँ, डेथ पेनल्टी आप देंगे तो बरसहा बरस सोचते ही रह जाएंगे कि इसको डेथ पेनल्टी देना है या नहीं, देने के बाद भी उस एग्जीक्यूट करना है या नहीं, तो वो जो है मामला ठंडा पड़ा रह जाएगा।
क्योंकि कन्विक्शन रेट इतना कम है देश में। जी।
पाँच साल की बच्ची जिसका रेप हुआ है वो पच्चीस साल की हो जाएगी और वो चाहेगी कि ये मामला ख़त्म हो जाए और ठंडा पड़ जाए, तो इसलिए भी हम उसके ख़िलाफ़ हैं।
जी।
जहाँ तक आपका एक और सवाल है, justice Verma committee आ, से हमें जो हमने जो नोट उनको दिया था एडवा ने, और जो उसमें कमियां रह गई हैं, उन कमियों में एक तो यह है कि हमने मांगा था कि एक मियाद तय की जाए कि तीन महीने के अंदर केस का निपटारा हो, एक तो ये है, जी हाँ, फास्ट ट्रैक कोर्ट्स में उनका निपटारा हो, जिससे कि कुछ नज़र तो आए।
justice Verma committee. जी। जी। फास्ट ट्रैक जी।
जो आप कह रही थी डेटरेंट की बात, वो तभी होगी जबकि सामने पनिशमेंट नज़र आएगा।
जी। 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 जी जी बिल्कुल।
दूसरा ये है कि हमने मांग की थी कि कास्ट और कम्युनल कलर्स के जो रेप होते हैं आ, उनको उनके ऊपर भी ज़्यादा सज़ा हो।
जी। जी।
जैसे कि कोई लैंडलॉर्ड है, वो जब दलितों को सज़ा देने के लिए उनकी औरतों का मैस रेप करते हैं, या कम्युनल राइट्स में जिस तरह का होता है।
जी। जी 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 मैमुना जी। जी जी बिल्कुल बिल्कुल मुझे आपको रोकना पड़ रहा है क्योंकि बाकी मेहमानों के पास भी जाना है। मुख्तार अब्बास नकवी साहब, आपने फिर हमारे दोनों मेहमानों को सुना है। रेवा नैयर जी का कहना है कि तमाम प्रेशर होंगे, बजट सेशन है, बहुत फाइनेंशियल बिजनेस होना है, सरकार का पूरा ध्यान उस पर होगा, लेकिन इस बिल का भी वो हश्र ना हो जो लोकपाल बिल का हुआ है। और एक मुख्य विपक्षी पार्टी के तौर पर ये जिम्मेदारी आप पर भी आती है कि इस बिल पर व्यापक चर्चा हो, क्योंकि जैसा कि आपने हमारे दोनों मेहमानों को यहाँ पर सुना, उनके अपने अनुभव हैं कि अगर व्यापक चर्चा नहीं होगी तो व्यापक बदलाव नहीं होंगे और वो कानून जो उसका मकसद है, जो एक बड़ा आंदोलन खड़ा हुआ, जो चाहते हैं लोग, वो बदलाव अगर नहीं आएंगे तो उस कानून का कोई मकसद नहीं होगा। और इसके अलावा मैमूना ने जो कहा कि मौत की सज़ा से ज़्यादा इस बात पर जोर देना चाहिए कि इन्वेस्टिगेशन बेहतर हो और कन्विक्शन हो, कम से कम जो अपराधी हैं उनको सज़ा हो, कानून इस तरह का बनाया जाए। अब कानून में अगर आप मौत की सज़ा का प्रावधान कर दें और इन्वेस्टिगेशन ना हो, मुकदमे बरसों तक लटके रहें, अपराधियों को सज़ा ना हो, वैसे कानून, सख्त कानून का भी शायद कोई बहुत फ़ायदा नहीं होगा।
देखिए, जो वर्मा कमेटी की रिपोर्ट आई, फिर जैसा हरीश रावत जी कह रहे हैं कि पार्लियामेंट में कैबिनेट ने उसमें डिस्कशन किया, वो एक बहुत कम समय सीमा के तहत ये सारी चीज़ें हुई। संसद, चाहे वो लोकसभा हो चाहे राज्यसभा हो, उसमें दोनों जगहों पर विस्तार से इस पे चर्चा होनी चाहिए, इसके सभी पहलुओं पर चर्चा होनी चाहिए। अभी जो आपके पैनल पे जो लोगों ने कहा वो तो इश्यूज़ हैं, उन इश्यूज़ के साथ साथ और भी इश्यूज़ हैं जो कि जो लोग पब्लिक रिप्रेजेंटेटिव हैं और जो लोग चुनकर आए हैं, उसमें हमारी महिला सदस्य हैं, सभी लोग हैं जिनको कि अपने अनुभव हैं, जानकारियाँ हैं, उस पर चर्चा होनी चाहिए। और एक कानून बनने जा रहा है, पहली चीज़ ये है कि ये कोई कानून आखिरी कानून नहीं है, कोई आखिरी ये जो है वो संसद में इस पर चर्चा नहीं, कभी भी अगर कोई ज़रूरत पड़ी और जो परिस्थितियाँ बनेंगी तो फिर उसमें संशोधन हो सकता है, कानून बन सकता है, कानून में समय समय पर संशोधन होते रहे हैं। इसलिए इसको आखिरी ना मान करके इसको जल्द से जल्द इस पर जो है वो जो कुछ जो प्रमुख इस वक्त ज़रूरतें हैं, उस प्रमुख ज़रूरतों के आधार पर इसे हमें कानून का रूप देना चाहिए।
जी, हरीश रावत जी, मुख्तार अब्बास नकवी साहब और रेवा नैयर दोनों ये कहते हैं कि इसी सत्र के अंदर आप इस बिल को लाएं, इस पर चर्चा कराएं और इसको पास कराएं, और ख़ास तौर पर जो मुख्य जो बातें हैं उन पर कम से कम एक सहमति बना ली जाए। लेकिन एक तो बड़ी चुनौती ये होगी कि आपके पास समय कितना है। और मैमूना का आपने सुना, उन्होंने कई बहुत ही मजबूत कई पॉइंट उठाए हैं कि मौत की सज़ा का प्रावधान करने से ज़्यादा जोर इस बात पर हो कि कन्विक्शन रेट जो है वो बढ़े, अपराधियों को सज़ा मिले, इन्वेस्टिगेशन हो प्रॉपर और फास्ट ट्रैक कोर्ट्स में इनकी सुनवाई हो।
हम भी चाहते हैं कि बिल फौरन पास हो।
जी, और इनका भी मानना है कि बिल फौरन पास हो।
करूंगा।
जी।
उन्होंने जो बात जो बात कही वो बहुत महत्वपूर्ण है। आ, मगर इस समय जो पब्लिक ओपिनियन है और वर्मा कमेटी ने भी उस बात को कहा है, अब सरकार का मन भी उसी दिशा में बना हुआ है कि rarest of the rare cases में जो है डेथ पेनल्टी दी जानी चाहिए और बाकी बाकी मामलों में जो है जो प्राविधान किए गए हैं वो भी बहुत सख्त रखे गए हैं ताकि एक संदेश जाए कि देश के अंदर इस इस तरीके की घटना बिल्कुल अस्वीकार्य है और उसके लिए जो अधिकतम दंड दिया जा सकता वो दंड ये देश देगा। और इस समय जिस प्रकार की पब्लिक ओपिनियन बनी है, कोर्ट्स ने स्वयं ही फास्ट ट्रैकिंग स्टार्ट कर दी है, सुप्रीम कोर्ट ने आदेश दिया है राज्यों को, हाई कोर्ट्स को और राज्य सरकारों को, केंद्र सरकार की तरफ से भी कहा गया है कि आप इस तरीके की अदालतें गठित करें ताकि इन मामलों का जल्द से जल्द निपटारा हो। और हमने जो अध्यादेश है उसमें भी इस बात का उल्लेख किया है।
जी जी हरी जी माफ कीजिएगा हरीश रावत जी, मैं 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 जी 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 पूरी कीजिए आप अपनी बात।
इसलिए अब रहा जो बुनियादी सवाल उन्होंने उठाया कि भाई डेथ पेनल्टी, जी
जी
जी जी मैं बस हाँ मैं एक बात जो नकवी साहब ने कही, बहुत उन्होंने मौजू बात कही और उसके लिए मैं बधाई देना चाहता हूँ उनको कि कोई भी कानून जो लाया जाता है वो अंतिम नहीं है। हमारी परिवर्तनशील सोसाइटी है, उसमें इम्प्रूवमेंट होते रहते हैं, लेकिन कानून बनने देना चाहिए। हम लोकपाल के विषय में भी लोगों से यही अर्ज कर रहे थे, महाराज इसको बनने दीजिए।
जी जी।
और अब भी हम अर्ज करना चाहते हैं, हम लाए हैं, एक अच्छे इच्छा से लाए हैं लोकपाल का भी, उसको भी बनने दीजिए।
जी।
और मैं रेवा जी को आश्वस्त करना चाहता हूं कि इसी सत्र के अंदर जो ये बजट सत्र है, चाहे पहले उसमें हो या उत्तरार्ध में हो, हम इसको ये कानून का रूप ले लेगा।
इस बिल को लाने में इतना संघर्ष करना पड़ा और बदलवाने के लिए पता नहीं कितना संघर्ष करना पड़ेगा।
हरीश रावत जी जो मैं जी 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 आपके सवाल को और एक मेरा और छोटा सा सवाल है हरीश रावत जी आपसे, जो मैमूना ने जो बात उठाई एक बहुत ही महत्वपूर्ण बात उन्होंने उठाई, जो मुझे याद पड़ता है कि केंद्रीय गृह मंत्री सुशील कुमार शिंदे ने भी ये बात उठाई थी मेरी जब उनसे इस घटना के बाद एक छोटी सी बात हुई थी Rajya Sabha TV के लिए, कि जो खासतौर पर दलितों के साथ, आदिवासी महिलाओं के साथ जो बलात्कार की घटनाएं होती हैं, कम्युनिटी के तौर पर उन उनके उन महिलाओं को टारगेट किया जाता है उस पूरी कम्युनिटी को ह्यूमिलेट करने के लिए, या सांप्रदायिक दंगों के दौरान जो घटनाएं होती हैं उसको लेकर जो मांग उठाई जा रही है महिला संगठनों की तरफ से, जो केंद्रीय गृह मंत्री खुद महसूस करते थे, उस पर क्यों ना इसी इसी चर्चा में उस पर चर्चा की जाए और इस कानून में प्रावधान किया जाए।
मैं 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 भी इस राय का हूं कि इस तरीके के जो ये संगठित बलात्कार हैं, ये इन, इन इनको rarest of the rare case के रूप में लिया जाना चाहिए और बलात्कारियों को चाहे वो कितनी बड़ी संख्या है उनको दंडित किया जाना चाहिए, उनको फांसी दी जानी
जी जी जी
एक
चाहिए।
रेवा जी कुछ कहना है जी,
और
एक मेरा
दोनों को मैं आपको मौका दूंगा। जी
जब पार्लियामेंट में चर्चा चर्चा होगी तो इन पर सब सब पहलुओं पर विचार होगा।
जी।
और रेवा जी आदि को हम आश्वस्त करना चाहते हैं कि इस मामले में पूरी पार्लियामेंट एक है, सबकी राय एक है और हम हम इसको जल्द से जल्द कानून का रूप देंगे।
जी हरीश रावत जी, दोनों हमारी मेहमान आपकी बात आपकी बात सुन के जी दोनों दोनों मेहमान हमारे कुछ कुछ कहना चाहिए।
देखिए देखिए मैं एक बात कहना चाहती हूँ, इस वक्त अगर समय नहीं है तो फिर हमारे सांसद अगर असली में चाहते हैं कि ये रिफॉर्म एक हो तो फिर एक स्पेशल सेशन भी हो सकता है।
जी जी जी
आप एक स्पेशल सेशन किसी वक्त दस दिन का कर सकते हैं, जॉइंट सेशन कर सकते हैं सेंट्रल हॉल में, और उस सेशन में आप इस कानून को पूरी तरह से डिस्कस करके पास कर सकते हैं।
जी हरीश रावत जी मैं आऊंगा, महमूना का भी पॉइंट सुन लेते हैं फिर मैं आपको
जी, बहुत
मैं आ, मेरे
आपको मौका दूं।
बहुत ज़रूरी है।
जी जी
मे, मेरा एक पॉइंट तो है जो रह गया था, जो कि आपने बोलने नहीं दिया।
जी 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 प्लीज।
<laughs> वो ये है कि रेप के बाद एक तो इस तरह की घटना के बाद रिहैबिलिटेशन एक बहुत बड़ा इशू होता है, तो आर्थिक सहायता, सहायता, कानूनी सहायता और चिकित्सा वगैरह का इंतज़ाम सरकार की जिम्मेदारी होना चाहिए।
जी।
सरकार को इस पर अपने जो स्कीम है उसको सार्वजनिक करना चाहिए।
जी।
दूसरी चीज़ मैं ये कहना चाहूँगी, जिस तरह से हम डिबेट कर रहे हैं बहुत ही कॉन्डिसेंडिंग लगता है मुझे।
जी।
हम कोई भीख नहीं मांग रहे हैं, हम अपने हक की लड़ाई लड़ रहे हैं और हमें, हम अपना हक मांग रहे हैं।
जी। जी जी बिल्कुल।
ये एक औरत का हक है कि उसकी बॉडी को वायलेट ना किया जाए।
जी। जी। जी हरीश रावत जी, 30 सेकंड में आपकी आखिरी टिप्पणी के विषय, अगर समय कम है बजट सत्र में काम ज्यादा है तो विशेष सत्र बुलाएं।
जी ये
और मैमूना का कहना है कि ये हक है महिलाओं का।
आ, आप एक मैं समझता हूं विशेष सत्र की जरूरत नहीं पड़ेगी, हम इसी सत्र में इसको कानून का रूप देंगे। नंबर दो जो है, हम इसको किसी भी रूप में जो है, जब महिला संगठन इसको उठा रहे हैं तो हम ये मान रहे हैं कि वो हम सबकी आत्मा को जगाने का काम कर रहे हैं। कोई इसको भीख के रूप में कोई नहीं देख रहा है, कोई इतना घृणित मानसिकता का व्यक्ति नहीं है। और हम अपनी बहनों को बहुत साफ तौर पर कहना चाहते हैं कि एक महिला के साथ बलात्कार का मतलब है आप भारत की आत्मा के साथ बलात्कार कर रहे हैं, हमारी संस्कृति के साथ बलात्कार कर रहे हैं, हमारी परंपराओं के साथ बलात्कार कर रहे हैं।
जी। जी।
ऐसे ये अपराध कतई स्वीकार्य नहीं है भारत के अंदर।
जी हरीश रावत जी, आपकी इसी टिप्पणी के साथ और इस उम्मीद के साथ कि इसी संसद सत्र में ये कानून बनेगा और एक व्यापक विचार विमर्श के बाद व्यापक बदलावों के साथ एक ऐसा कानून बनेगा कि जो अपराधियों को न सिर्फ सज़ा दिलाएगा बल्कि इस अपराध को कम करने में भी मदद करेगा। हरीश रावत जी आपका, मुख्तार अब्बास नकवी साहब आपका, रेवा नैयर आपका और मैमूना आपका बहुत बहुत शुक्रिया Desh Deshantar में हिस्सा लेने के लिए। Desh Deshantar में आज इतना ही, नमस्कार।